हेलो स्टूडेंट्स, कैसे आप सब? उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे। तो आपके मिड सेशन डीटीएस थर्ड का सॉल्यूशन हम देखने जा रहे हैं, जिसमें फिजिकल वाला पोर्शन हम कवर करेंगे। ऑर्गेनिक वाला पोर्शन अभी आपने वर्मा सर के साथ कवर कर लिया होगा। तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 69 से। क्वेश्चन नंबर 69 आपको कह रहा है कि the ratio of A upon B, और ये ए और बी हम कहाँ काम में लेते हैं, तो ये हम गैसियस स्टेट में काम में लेते हैं जब हम वांडरवाल गैस इक्वेशन पढ़ते हैं तब। तो the term used in van der Waals, देखो लिखा भी है आगे, इक्वेशन हैज द यूनिट. आपको ए और बी की यूनिट पूछी है तो आपको इक्वेशन पता होनी चाहिए। हम वांडरवाल गैस इक्वेशन कैसे लिखते हैं, हम लिखते हैं P plus A N square upon V square, और यहां पर हमारे पास आता है V minus N B is equal to N R और ये T। ठीक है, तो ये अपने पास वांडरवाल गैस इक्वेशन आपको पता है हर एक स्टेप में जो इसकी यूनिट है वो क्या होती है, सेम होती है, यानी A N square upon V square की यूनिट तो किसके इक्वल होगी, ये तो प्रेशर के इक्वल होगी। तो मैं ऐसा बोलूंगा A N square upon V square, इसकी यूनिट होगी यूनिट ऑफ प्रेशर के इक्वल। तो प्रेशर की यूनिट एटीएम, और we square का मतलब ये इधर जाएगा तो क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा लीटर, लीटर स्क्वायर, और ये आ जाएगा मोल, और ये क्या आएगा माइनस टू। तो एक तो ये तो है ए की यूनिट, केवल ए की यूनिट। फिर अगर हम बी की बात करें तो V minus N B है ना, V minus अपने पास क्या है, V minus N B है। तो ये जो है वो अपने पास एन बी की जो यूनिट है ये इक्वल होनी चाहिए किसके, वॉल्यूम के। तो यूनिट ऑफ बी, बी की यूनिट क्या आएगी अपने पास, ये आएगी भैया लीटर, और ये फिर क्या आ जाएगा मोल इनवर्स। ठीक है, तो अब अगर आप ए अपॉन बी करोगे तो ए और बी इज इक्वल टू, तो ये आया मेरे पास एटीएम और लीटर स्क्वायर मोल माइनस टू, और नीचे आ जाएगा हमारे पास क्या, लीटर और ये मोल इनवर्स। तो ये लीटर कैंसिल हुआ, ये कैंसिल हुआ, तो ओवरऑल ए बाई बी की जो यूनिट है ये हमारे पास आती है एटीएम लीटर और ये मोल माइनस वन। तो एक तो ये हमारे पास यूनिट आई है, तो कहने का मतलब है एक तो ये फर्स्ट वाला तो होगा ही होगा। ठीक है, फिर आपको ये पता होना चाहिए कि one litre equal to one decimetre cube, एक लीटर जो है वो एक डेसीमीटर क्यूब के इक्वल होता है। तो चाहे लीटर लिख दो चाहे डेसीमीटर क्यूब लिख दो, एक ही बात होगी। तो इसलिए सेकंड वाला भी क्या है, बिल्कुल सही है। फिर जो है वो अगर मैं इसको क्या करूं, इसी को सीजीएस में लेके चला जाऊं, है ना, तो सीजीएस सिस्टम में लेके जाएंगे तो प्रेशर की यूनिट क्या आ जाएगी, डायम पर सेंटीमीटर स्क्वायर। तो पर सेंटीमीटर स्क्वायर से पर सेंटीमीटर क्यूब क्या हो जाएगा, कैंसिल, तो अपने पास ये वाली भी बन जाएगी। लेकिन भैया M M H G centimetre inverse, ये सेंटीमीटर इनवर्स ऐसी कोई भी यूनिट यहां पर संभव नहीं होगी। तो इसमें फर्स्ट सेकंड और थर्ड ये तीनों सही है, यानी कि इसमें ऑप्शन नंबर थर्ड जो है वो क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। उम्मीद करते हैं आपने क्वेश्चन ठीक से अटेम्प्ट किया होगा, वैसे कोई हार्ड क्वेश्चन था नहीं है। फिर आपको आगे पूछा है कि the maximum deviation from ideal gas behaviour takes place, कि भैया जो आदर्श गैस से अधिकतम विचलन कहां पर प्रदर्शित होता है। तो इसके लिए आपको यह पता होना चाहिए, आपको याद होगा कि अगर हम Z वर्सेस पी के बीच में ग्राफ बनाए तो किसी भी गैस के लिए अगर ग्राफ ऐसा आता है, यहां पर तो हमारे पास है Z इक्वल टू कितना 1, तो इसका मतलब ये गैस तो कौन सी है, ये तो आइडियल गैस है, this is for ideal gas, ये तो आइडियल गैस। बाकी अदर गैसेस के लिए जैसे हाइड्रोजन और हीलियम के लिए ग्राफ जो है वो हमेशा कैसा आता है, ऐसा आता है। बाकी किसी भी गैस के लिए अगर आप ग्राफ बनाते हो तो ये कम प्रेशर पर तो कैसा आता है, नेगेटिव डेविएशन, और हाई प्रेशर पर कैसा चला जाता है, पॉजिटिव डेविएशन चला जाता है। तो अब आपको ये पूछ रहा है कि भैया अधिकतम विचलन कहां प्रदर्शित होता है। तो एक चीज आपको ध्यान में होनी चाहिए कि कोई भी अपने पास रियल गैस है, ये ज्यादा टेम्परेचर यानी हाई टेम्परेचर और लो प्रेशर पर जो है वो आइडियल में कन्वर्ट हो जाती है। क्या कि हाई टेम्परेचर और लो प्रेशर पर आइडियल में कन्वर्ट हो जाती है, तो अधिकतम विचलन कब होगा, इनकी अपोजिट कंडीशन पर अधिकतम विचलन आएगा। कहने का मतलब है आपको प्रेशर तो क्या रखना है, ज्यादा रखना, हाई प्रेशर रखना है, लो टेम्परेचर रखना है, तो हाई प्रेशर लो टेम्परेचर, तो ऐसा एक ही ऑप्शन है अपने पास, कौन सा, ऑप्शन नंबर सेकंड। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं क्वेश्चन का कंसेप्ट आपके समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 71। आपको ये बोल रहा है एट एसटीपी, एसटीपी पर 0.5 mole of hydrogen gas and 1 mole of helium gas. ठीक है, तो इनके लिए क्या सही है, तो पहला बोल रहा है have equal average kinetic energy. भैया देखो कि average kinetic energy, kinetic energy equal to हम क्या बोलते हैं, kinetic energy equal to three by two K T, ये हम बोलते हैं। के यहां पर क्या है, बोल्ट्जमान कांस्टेंट। ठीक है, और एवरेज काइनेटिक एनर्जी जो है वो क्या रहती है, वो केवल और केवल एब्सोल्यूट टेम्परेचर पर डिपेंड करती है, यानी टेम्परेचर इन केल्विन पर ही डिपेंड करती है। और ये चीज आपने केटीजी के स्टेटमेंट में भी पढ़े होंगे कि किसी भी आइडियल गैस की जो काइनेटिक एनर्जी है वो केवल और केवल टेम्परेचर इन केल्विन पर ही डिपेंड करती है। तो ये केटीजी का स्टेटमेंट भी है, तो बिल्कुल फर्स्ट ऑप्शन जो है वही करेक्ट होगा। आप कहोगे कि सर अगर हम एक मोल के लिए निकालें तो काइनेटिक एनर्जी आप बोलते हो three by two R T, अगर हम एन मोल के लिए लिखे तो एन आर टी। तो यहां पर जब मोल अलग अलग है तो काइनेटिक एनर्जी क्या होनी चाहिए, अलग अलग होनी चाहिए। लेकिन भैया जब आपने इसको जो है वो एन मोल के लिए कर दिया है, जब आपने इसके लिए मोल डिफाइन कर दिया है, तो अब ये एवरेज काइनेटिक एनर्जी नहीं रह जाती है। तो हम जब भी एवरेज काइनेटिक एनर्जी की बात करते हैं तो वो हमेशा क्या रहती है, ये वाली, इस इक्वेशन से हम एवरेज काइनेटिक एनर्जी देते हैं। ठीक है, फिर सेकंड बोल रहा है हैव इक्वल मॉलिक्यूलर स्पीड। भैया मॉलिक्यूलर स्पीड तो इक्वल हो ही नहीं सकती क्योंकि दोनों का मोलर मास क्या है, अलग अलग है। आप चाहे कोई भी मॉलिक्यूलर स्पीड देख लो, चाहे वो एवरेज ले लो, चाहे वो वीआरएमएस ले लो, चाहे वो मैक्सिमम प्रोबेबल स्पीड ले लो, उन तीनों में रूट एम आता है, वन बाय रूट एम आता है ना, तो इसलिए जो है वो स्पीड तो, अ, इक्वल हो ही नहीं सकती। ऑक्यूपाई इक्वल वॉल्यूम, वॉल्यूम भी इक्वल नहीं हो सकता क्योंकि ये एक मोल है, एक मोल का 22.4 होता है और आधे मोल का कितना हो जाएगा, 11.2 हो जाएगा। हैव इक्वल इफ्यूजन रेट, और आपको पता है रेट ऑफ इफ्यूजन या रेट ऑफ डिफ्यूजन ये भी मोलर मास के क्या होती है भैया, इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है। तो इसमें ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है वही क्या होगा, करेक्ट होगा। उम्मीद है क्वेश्चन कंसेप्ट समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 72 देखिएगा क्या कह रहा है आपको कि ये 200 ml flask having oxygen at 200 mm and a 300 mm flask having nitrogen at 100 mm are connected in such a way to that O2 and N2 may combine in their volumes if temperature is kept constant. देखो आपको ऐसा बोल रहा है कि हमारे पास दो कंडीशन है कि ये कनेक्टिंग बल्ब प्रॉब्लम है एक्चुअल में, कि कंडीशन कुछ ऐसी है कि दो बल्ब है मान लो कुछ इस तरीके से, और एक का तो वॉल्यूम है, इसका तो वॉल्यूम आपको दिया है कितना 200 ml, और सेकंड का वॉल्यूम आपको दिया है कितना 300 ml। टेम्परेचर इसका भी टी, टेम्परेचर इसका भी टी, क्योंकि आपको ये बोला है कि दोनों का टेम्परेचर क्या है, कांस्टेंट है। फिर आपको ये बोल रहा है कि भैया एक में 200 ml flask having oxygen at 220 mm, ठीक है, कि इसका जो ऑक्सीजन है इस तरफ जो है वो अपने पास प्रेशर है 220 mm Hg, clear बात। और सेकंड केस में 300 ml flask having nitrogen at 100 mm, तो इस तरफ जो है वो हमारे पास नाइट्रोजन है कितना 100 mm Hg, clear बात। फिर आपको आगे बोल रहा है इन दोनों को जोड़ दिया, तो अब जब आपने स्टॉप कॉक हटा दिया, मान लो इनिशियली कंडीशन ऐसी कि यहां पर स्टॉप कॉक लगा हुआ है, अब स्टॉप कॉक हटा दिया तो गैसें क्या होगी, आपस में मिक्स होगी, और मिक्स होने के बाद फाइनल प्रेशर कितना होगा आपको ये पूछना चाहता है। हम एक काम करते हैं, देखना, मान लो इधर अपने पास गैस के कितने एक्स मोल है, अपोजिट डायरेक्शन में वाई मोल है, और जब स्टॉप को खोल दोगे तो टोटल मोल, अच्छा मुझे ये बताओ कि इधर एक्स इधर वाई है और स्टॉप कॉक अभी बंद है, यानी दोनों गैसों को मिक्स नहीं किया है, टोटल मोल कितने होंगे एक्स प्लस वाई। और अगर मैं स्टॉप को खोल भी दूं तो भी इस सिस्टम में पूरे टोटल मोल कितने होंगे एक्स प्लस वाई, यानी कि फाइनल मोल और इनिशियल मोल क्या रहने हैं, समान रहने, एक जैसे रहने। बस इसी कंसेप्ट को काम में लेकर हम क्वेश्चन को क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। अब मान लो मैंने अगर ये स्टॉप कॉक जो है वो क्या कर दिया, ओपन कर दिया, स्टॉप कॉक ओपन करते ही दोनों गैसें क्या हो जाएगी, मिक्स हो जाएगी, और दोनों गैसें मिक्स होगी, है ना। तो टोटल वॉल्यूम वी फाइनल, मुझे बताओ वी फाइनल तो कितना हो जाएगा, ये तो हो जाएगा भैया जी 500 ml। क्यों हो जाएगा 500 ml, क्योंकि एक 300 है दूसरा 200 है, तो टोटल जो आयतन है वो कितना होगा, 500 ml होगा। क्लियर बात। और टोटल मोल, मैं काम करता हूं पहले इधर मोल निकाल लेता हूं, तो PV equal to nRT इस पर लगा देता हूं, तो NO2 is equal to PO2 PV VO2 upon RT, और इधर N N2 निकाल लेता हूं तो PN2 V N two upon R T. Clear बात, ऐसा ही करेंगे। और यहां पर जो है वो टोटल मोल कैसे निकालूंगा, N final is equal to P final V final upon R T. Clear बात, ऐसे ही करूंगा। जब स्टॉप को खोलोगे तो गैसें मिक्स होती है, और गैसें कब तक मिक्स होती है, जब तक कि दोनों तरफ टोटल प्रेशर इक्वल ना हो जाए गैसें तब तक मिक्स होती है। तो अब इस केस में मैं ऐसा बोल सकता हूं कि भैया जी N final is equal to N O two plus N N two, ठीक है। तो यहां पर मैं बोलूंगा देखो P final V final upon R T is equal to N, यहां पर मैं ऐसा बोल सकता हूं P O two V O two upon R T plus P N two V N two upon R T. तो आर टी कॉमन आके क्या हो गया, कैंसिल। हमारे पास इक्वेशन ये बन रही है, देखो P final V final is equal to P O two V O two plus P N two और ये वी एन टू। अब यहाँ पर प्रेशर जो है ना वो आप किसी भी यूनिट सिस्टम में रख सकते हो, वॉल्यूम भी किसी भी यूनिट सिस्टम में रख सकते हो, क्योंकि दोनों तरफ है तो यूनिट का कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। तो P final मेरे पास यहां से निकल के आ जाएगा, V final तो कितना हो गया 500, और PO2 कितना है ये आपको दे दिया जी 220, और इसका वॉल्यूम दे दिया कितना 300, ओके, इसका वॉल्यूम आपको दिया 200, ऑक्सीजन वाले का वॉल्यूम है 200, और plus P N two, N two वाले का है कितना 300, वॉल्यूम 300 है और प्रेशर इधर दिया है कितना 100। तो एक इक्वेशन है, एक ही अननोन है, यहां से सॉल्व करेंगे तो हमारे पास P final जो है वो आ जाएगा। तो P final की वैल्यू हमारे पास निकल के आएगी कितनी, 148 mm Hg। तो ये था अपने पास क्वेश्चन नंबर कौन सा, question number 72, option number third is correct. उम्मीद करते हैं क्वेश्चन कंसेप्ट आपके अच्छे से समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपको ये बोल रहा है at 0 degree centigrade the density of a certain oxide of a gas at 2 bar is same as that of nitrogen at 5 bar. ठीक है, the molar mass of oxide will be. आपको ऐसे बोल रहा है कि भैया डेंसिटी देखो, किसी भी गैस की डेंसिटी हम कैसे निकालते हैं, तो पहली बात तो ये कि डेंसिटी इक्वल टू अपने पास होता है PM by R T. तो डेंसिटी जो है वो देखो आर और टी अगर कांस्टेंट है, टेम्परेचर दोनों का सेम है, तो दो चीजों पर डिपेंड करती है, एक तो पी एक मोलर मास। तो इन this case मैं ऐसे बोलूंगा, एक तो है density of oxide divide by density of nitrogen N two is equal to, यहां पर मैं बोलूंगा P of oxide M oxide divide by P N two और नीचे आ जाएगा एम एन टू। क्लियर। तो डेंसिटी ऑफ ऑक्साइड, तो डेंसिटी ऑफ ऑक्साइड जो है वो अपने पास कितनी है, सर्टेन, uh, दोनों की डेंसिटी इक्वल है और दोनों की डेंसिटी इक्वल है तो यानी ये तो वन हो गया। तो मैं ऐसा बोल सकता हूं कि P O M O is equal to P N two M N two, ठीक है। आपको तो ये पूछा है M O is equal to nitrogen का पार्शियल प्रेशर कितना है 5 और नाइट्रोजन का ये कितना है, ये है जी 28, ठीक है, डिवाइड बाय ऑक्साइड का पार्शियल प्रेशर कितना है ये 2, तो ये सॉल्व करूंगा तो ये कितना आएगा 70 ग्राम पर मोल। तो बहुत ही सीधा सा काम है, option number third is correct. तो उम्मीद करते हैं क्वेश्चन समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 74 देखिएगा, अगेन डेंसिटी से ही रिलेटेड क्वेश्चन है। At a certain temperature for which RT is equal to 25 litre atmosphere mole inverse, यानी कि आरटी की वैल्यू आपको दे रखी है कितनी है 25। The density of a gas in gram per litre is D, आपको डेंसिटी दे रखी है कितनी दे रखी है 2.00 P plus 0.020 P square, where P is the pressure in atmosphere, the possible maximum molecular weight of the gas in gram per mole is। देखिएगा ध्यान से, आपको यहां पर अगेन मोलिकुलर वेट ही पूछा है। क्वेश्चन में थोड़ा सा आपको सोचना है, डेंसिटी is equal to हम क्या बोलते हैं पीएम बाय आरटी। तो एम की वैल्यू अगर मैं निकालना चाहूं तो एम इक्वल टू मेरे पास क्या आ जाएगा डी आरटी बाय पी, ठीक है। ये हमारे पास किसकी वैल्यू आ जाएगी, एम की वैल्यू आ जाएगी। अब एक चीज देखो कि आरटी की वैल्यू तो आपको दे रखी है, तो आरटी तो मैं बाहर कर लेता हूं। डेंसिटी आपको कितना दे रखा है, डेंसिटी आपको दे रखा है भैया 2.00 P plus 0.020 और ये P square divide by P, ठीक है। ऐसा ही हो गया इक्वेशन। यहां ऊपर दोनों में पी कॉमन आके नीचे वाले से क्या हो गया, कैंसिल हो गया। तो नेट इक्वेशन मेरे पास देखिएगा क्या बनी, तो एम इक्वल टू आया आरटी और अंदर मेरे पास बच रहा है 2p, ठीक है, ये तो P तो कॉमन आ गया, कैंसिल हो गया, तो अंदर मेरे पास बच रहा RT two plus point zero two zero और ये क्या बचा P, ठीक है। अब आपको देखो, आपको पूछ रहा है कि the possible maximum molecular weight, ठीक है। अब हमें यहां पर P की वैल्यू को चूज करना है। मुझे ये बताओ कि अगर हम एटमॉस्फेयर की बात करें तो प्रेशर की रेंज कहां से कहां तक हो सकती है, जीरो से लेके एक तक, क्योंकि मैक्सिमम एटमॉस्फेरिक प्रेशर कितना है एक। अगर मान लो मिनिमम मोलिकुलर वेट पूछता तो P में जीरो कर देता, तो अगर P zero हो जाता तो ये वाली टर्म जीरो हो जाती, तो ये वाली टर्म जीरो हो जाती तो RT into two कितना आ जाता, 50 आ जाता। अब मैक्सिमम पूछ रहा है तो इसको कितना कर दो, वन कर दो। इसको अगर वन करूंगा तो ये मेरे पास आ जाएगा कितना, आरटी, और ये आ गया 2.02, और आरटी की वैल्यू कितनी है 25, तो 25 टू जा कितना हो गया 50। अप्रोक्सीमेटली आंसर कितना आएगा, 50 के आसपास आएगा, तो 50 जो है वो अपना सही आंसर होगा। क्लियर है बात? तो इस क्वेश्चन में ज्यादा आपको सोचना नहीं था, मुझे पता है कुछ लोगों ने जो है वो ज्यादा इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन में जाके दिमाग लगा लिया होगा, लेकिन ऐसा इसमें कुछ भी नहीं है। आपको केवल प्रेशर की रेंज सोचनी है कि प्रेशर की रेंज कहां से कहां तक हो सकती है, जीरो से लेके एक तक हो सकती है। मैक्सिमम एटमॉस्फेरिक प्रेशर कितना होता है, एक होता है। तो उम्मीद करते हैं अब आपका कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 75 देखिएगा।
कि at room temperature ammonia gas at 1 ATM pressure and hydrogen chloride at P atmosphere pressure are allowed to diffuse identical pinhole from opposite end of a glass tube of 1 meter length. ठीक है, मैं अभी क्वेश्चन का मीनिंग आपको समझा दूंगा। Of uniform cross section ammonium chloride is first formed at a distance of 60 centimeter from the end through which HCl gas is sent. देखो क्वेश्चन आपको ये बोल रहा है कि हमारे पास एक ऐसी कांच की ट्यूब है, क्लियर बात, एक ऐसी ग्लास ट्यूब है, ठीक है, और इस ग्लास ट्यूब में इसके एक एंड से तो HCl gas पास करी जा रही है और दूसरे एंड से जो है वो NH3 gas पास करी जा रही है। क्लियर बात, ऐसी कंडीशन है। अब आपको ये बोल रहा है कि रूम टेम्परेचर है एक ATM pressure at room temperature ammonia gas, इसका जो प्रेशर है ये तो दे दिया कितना 1 एटीएम, और इसका जो प्रेशर है वो दे दिया कितना P। Clear है बात। फिर आगे आपको बोल रहा है कि फ्रॉम अपोजिट एंड 1 मीटर, इसकी जो लेंथ है वो टोटल दे दी भैया 1 मीटर, ये 1 मीटर इसकी लेंथ है, ठीक है। क्या फिर आपको बोल रहा है ammonium chloride is first form at the distance of 60 centimetre from the end of HCl, कि यहां से लेके यहां तक ये 60 सेंटीमीटर है HCl वाले से, तो इसको जो है वो मैं ले लेता हूं कितना 0.6 मीटर, 60 सेंटीमीटर का मतलब यही हुआ, तो 0.6 मीटर पर, तो ये वाला जो है वो कितना हो जाएगा, ये वाला हो जाएगा कितना 0.4 मीटर। यानी कि देखो कि अमोनियम क्लोराइड दोनों जब मिलेंगे, दोनों रिएक्शन करेंगे तभी तो अमोनियम क्लोराइड बनेगा। तो इसका मतलब इस पॉइंट पर, इस पॉइंट पर दोनों एक साथ पहुंच रहे हैं। और हमें यह पता है कि रेट ऑफ डिफ्यूजन की अगर हम बात करें तो ये होती है distance travelled upon time taken, this is rate of diffusion. अब इसको हम थोड़ा सा सॉल्व करते हैं, तो अगर इसको मैं सॉल्व करूंगा, इसके अलावा आपको एक चीज और ध्यान में रहनी चाहिए, रेट ऑफ डिफ्यूजन प्रोपोर्शनल होती है P by root M के। क्लियर बात। तो मैं एक इक्वेशन बना लेता हूं, देखना जरा कि D H C L upon time taken by H C L into नीचे आ जाएगा डी एन एच थ्री और time taken by N H three is equal to, ठीक है, ये हमारे पास इक्वल होगा। देखो ये रेट ऑफ डिफ्यूजन है, तो रेट ऑफ डिफ्यूजन जो है वो प्रोपोर्शनल होती है किसके, प्रेशर के। तो प्रेशर ऑफ HCl नीचे आ जाएगा प्रेशर ऑफ NH3, और नीचे हमारे पास अंडर the root यहां पर आएगा molar mass of HCl, ऊपर जाएगा molar mass of NH3। Clear बात। तो आप देखो यहां पर जो है टाइम टेकन दोनों का क्या है, इक्वल है। Distance travelled by HCl is 0.6 metre, distance travelled by ammonia is 0.4 metre is equal to P HCl is P and P NH3 is 1 ATM Under the root M H C L कितना हो गया 36.5 और ये हो गया कितना अपने पास 17। क्लियर है बात? और इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ से प्रेशर की वैल्यू निकल के आएगी अप्रोक्सीमेटली 2.18 ठीक है, तो ये अपने पास क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर कौन सा, क्वेश्चन नंबर 75। तो option number first is the correct. उम्मीद करते हैं क्वेश्चन कंसेप्ट आपके समझ में आ गया होगा, रेट ऑफ डिफ्यूजन का क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, again gaseous state, question number 76। आपको ये बोल रहा है कि which of the following gas या gases is are ideal gas. तो भैया अभी मैंने आपको हिंट दिया था सबसे पहले क्वेश्चन में, पहले क्वेश्चन के अलावा एक और क्वेश्चन था। देखो पीवी अपॉन आरटी क्या होता है, this is Z, PV by RT क्या है, जेड। जेड और पी का जो ग्राफ है यही तो बताता है। तो भैया जिस गैस के लिए ग्राफ एकदम स्ट्रेट लाइन है, केवल ये गैस आइडियल गैस है, क्योंकि आइडियल गैस के लिए जेड की वैल्यू कितनी होती है, एक होती है। बाकी सारी गैसेस के लिए जो है वो जेड की वैल्यू एक कब होगी, बहुत ही लो प्रेशर और हाई टेम्परेचर पर जेड की वैल्यू एक होती है। तो ये गैस भी आइडियल नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, बाकी कोई भी गैस आइडियल नहीं है, केवल और केवल बी गैस जो है वो आइडियल होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अपन बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर है 77। ये आपको बोल रहा है कि at absolute zero temperature, absolute zero का मतलब हो गया माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है ना। The entropy of a perfect crystal is zero, इसको कौन सा लॉ बोलते हैं, बहुत ही सीधा सा काम, this is third law of thermodynamics, इसमें कुछ समझाने की जरूरत नहीं है। आगे आपको क्वेश्चन बोल रहा है if S naught for H two C L two and H C L are point one three, point two two and point one nine kilo joule per kelvin per mole respectively, the total change in standard entropy for the reaction. देखो जी, एक रिएक्शन आपको दे रखी है, H two plus C L two is converting into two H C L, ये हमारे पास एक रिएक्शन है। और आपको ये पता होना चाहिए कि किसी भी रिएक्शन के लिए अगर एंट्रोपी चेंज हमें निकालने, निकालना हो तो हम बोलेंगे total entropy change, total entropy change of product, total entropy change of product, ठीक है, minus total entropy change of reactant, ठीक है। तो ये हमारे पास जो है वो कंडीशन आती है। अब यहां पर जो है वो आप क्या करोगे, delta R S naught is equal to two H C L. तो एच सी एल के लिए तो कितना दे रखा आपको, एच सी एल के लिए तो है भैया अपने पास पॉइंट वन नाइन किलो जूल, तो यहां पर तो मैं करूंगा zero point one nine into two, तो ये तो हो गया किसका, टोटल प्रोडक्ट का। रिएक्टेंट की तरफ जो है वो अब मेरे को ध्यान देना होगा, रिएक्टेंट की तरफ जो है वो एक तो एच टू है, तो एच टू के लिए पॉइंट वन थ्री दे रखा है, तो एच टू के लिए है पॉइंट वन थ्री, और फिर सी एल टू के लिए अगेन आपको दे रखा है कितना, पॉइंट टू टू, तो ये आ गया आठ और पॉइंट तीन आठ माइनस। अच्छा, सारे डेटा जो है वो अपने पास किलो जूल में होने चाहिए, तो बिल्कुल सारे डेटा हमने किलो जूल में लिए क्योंकि यूनिट सिस्टम का ध्यान में रखना पड़ेगा। ये फाइव और ये कितना आ गया थ्री, ठीक है। तो इसको घटाऊंगा तो ये मेरे पास आ जाएगा कितना, point zero three kilo joule. अब आपको तो जो है वो ऑप्शन में देखो क्या है, जूल पर केल्विन पर मोल है, तो इसको जो है वो थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर दो तो आंसर आ जाएगा अपने पास कितना, thirty joule per kelvin mole inverse, ये अपने पास आंसर आएगा, यानी option number first is correct, ठीक है। तो क्वेश्चन बहुत ही सीधा सा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास कि when one mole of monoatomic ideal gas at T kelvin undergo reversible adiabatic change under a constant external pressure of 1 atm, change volume from 1 litre to 2 litre, the final temperature in kelvin would be. आपको फाइनल टेम्परेचर पूछा है। देखो जी, ऐसा क्वेश्चन जब भी आए तो सबसे पहले तो प्रोसेस को आपको पहचानना है। देखो थर्मो में जब भी वर्क कैलकुलेशन का क्वेश्चन आए है ना, तो आपको सबसे पहला काम यही करना होता है, वर्क हो गया, एंट्रोपी कैलकुलेशन का क्वेश्चन आ गया, तो सबसे पहले प्रोसेस को पहचानना होता है। तो इसमें आपको देखो क्या बोल रहा है, आपको बोल रहा है देखो ये रहा रिवर्सिबल एडियाबैटिक प्रोसेस, और रिवर्सिबल प्रोसेस के लिए T और V का रिलेशन आपको पता होना चाहिए। टीवी की power gamma minus one equal to क्या होता है जी, कांस्टेंट होता है, ठीक है। तो यहां से मैं ऐसा बोल सकता हूं, देखना T one by T two is equal to, ये अपने पास हो जाएगा भैया V two minus V one की पावर कितनी, गामा माइनस वन, क्लियर बात। और मोनोएटॉमिक गैस है तो मोनोएटॉमिक गैस के लिए गामा की वैल्यू 1.66 हो जाएगी, यानी कि ओवरऑल जो है 1.66 माइनस वन करोगे तो 0.66 यानी कि टू बाई थ्री हो जाएगा। तो मैं बोलूंगा कि T one by T two is equal to मेरे पास देखो we one की वैल्यू तो कितनी है 1 और ये कितनी है 2 और इसकी पावर कितनी होगी टू बाई थ्री। तो यानी कि आपको तो टी टू की वैल्यू पूछा तो T two is equal to T one by two की पावर कितनी टू बाई थ्री। तो ये आंसर आएगा अपने पास टी अपॉन टू की पावर टू बाई थ्री। तो उम्मीद करते हैं क्वेश्चन आपकी समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अपन बढ़ते हैं। तो देखिएगा question number 80, which is not a spontaneous process. कौन सा स्पॉन्टेनियस नहीं है? देखो स्पॉन्टेनियस प्रोसेस क्या होता है, एक ऐसा प्रोसेस जिसको कंडक्ट करवाने के लिए आपको एक्सटर्नल एनर्जी सोर्स की जरूरत ना हो, उसको हम स्पॉन्टेनियस प्रोसेस बोलते हैं। यानी कि वो अपने आप होना चाहिए और किसी भी बाह्य ऊर्जा स्रोत की आवश्यकता नहीं होनी चाहिए, तो उसको हम स्पॉन्टेनियस प्रोसेस बोलेंगे। तो expansion of a gas into vacuum, भैया वैक्यूम में एक्सपेंशन वर्क डन जो है वो कितना होता है, जीरो होता है, एक्सटर्नल प्रेशर जीरो होता है। तो वहां पर हम बोलते हैं कि वो प्रोसेस एकदम स्पॉन्टेनियस है, कोई एक्सटर्नल एनर्जी की जरूरत नहीं पड़ती। Water flowing down hill, water जब भी ऊपर से नीचे की तरफ आता है तो हमेशा ये स्पॉन्टेनियस प्रोसेस ही होता है। Heat flow from, from colder body to hotter body, भैया ये नॉन स्पॉन्टेनियस प्रोसेस है क्योंकि हीट का फ्लो हमेशा हॉट से कोल्ड की तरफ होता है, ठीक है। अगर आप उल्टा करना चाहते हो तो आपको कोई एक्सटर्नल सोर्स लगाना पड़ेगा, जैसे एसी, एसी क्या करता है, अंदर की हीट को बाहर की तरफ फ्लो करता है, अंदर जो है वो टेम्परेचर कम है बाहर ज्यादा है, तो अंदर से फिर भी वो बाहर की तरफ भेजता है, तो एसी को चलाने के लिए आपको एक्सटर्नल एनर्जी सोर्स की जरूरत पड़ती है। फ्रिज, फ्रिज क्या काम करता है, फ्रिज भी यही काम करता है, तो इसलिए ये एक नॉन स्पॉन्टेनियस प्रोसेस है।
Evaporation of water from clothes during drying, भैया कपड़ों को सुखाने के लिए कभी भी आपको एक्सटर्नल एनर्जी की जरूरत नहीं पड़ती है, हमेशा वहां पर जो है वो internal energy delta E equal to N C V D T जिसको बोलते हैं, तो इंटरनल एनर्जी में कमी की वजह से कपड़े जो है वो क्या होते हैं, सूखते हैं। तो ये हमारे पास जो है वो क्वेश्चन नंबर 80 हो गया। क्वेश्चन नंबर 81 देखिएगा, आपको बोल रहा है कि the reaction, आपको एक रिएक्शन दी है, ठीक है, फिर आपको आगे जो है वो कुछ डेटा दे रखे है बॉन्ड एंथैल्पी के, एक्स रेशियो वाई दे रखा है। तो आगे आपको बोल रहा है from the given data what is the bond enthalpy of ClCl bond, आपको इस ClCl bond की बॉन्ड एंथैल्पी पूछी है। देखो बहुत ही सीधा सा काम है, आपको केवल इक्वेशन बनानी आनी चाहिए। मुझे ये बताओ इस रिएक्शन की जो एंथैल्पी है इसको मैं बॉन्ड एनर्जी की टर्म में कैसे लिखूंगा? Heat of reaction, heat of reaction को बॉन्ड एंथैल्पी की टर्म में लिखने का तरीका होता है total bond enthalpy of reactant minus total bond enthalpy of product, ठीक है। तो रिएक्टेंट साइड देखो, आप देखो चार बॉन्ड तो अपने पास है कौन से, कार्बन हाइड्रोजन के, तो चार, फिर एक बॉन्ड मेरे पास है कौन सा, क्लोरीन और क्लोरीन का, ठीक है। तो टोटल बॉन्ड एंथैल्पी ऑफ ये तो हो गया रिएक्टेंट माइनस प्रोडक्ट की तरफ देखो जरा, इसमें C H C L three, तो इसमें तीन बॉन्ड तो है कौन से, कार्बन हाइड्रोजन के, तो थ्री कार्बन हाइड्रोजन, ठीक है, प्लस फिर एक बॉन्ड इसमें है कौन सा, कार्बन और क्लोरीन का, ठीक है। तो ये तो काम हुआ C H C L, C H three C L का। फिर एच सी एल है, एक एच सी एल है तो एक एच सी एल के बीच का बॉन्ड भी अपने पास यहां पर पड़ा है। तो ये देखो इसके लिए बॉन्ड एंथैल्पी के टर्म में ये इक्वेशन हम बनाएंगे। अब इसको अगर हम ओपन करेंगे तो delta R H naught is equal to four bond enthalpy of C H bond plus bond enthalpy of chlorine chlorine minus three bond enthalpy of C H, ये प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, bond enthalpy of C C L और minus bond enthalpy of H C L, ऐसा ही होगा। अब इसमें से कुछ कैंसिल हो रहा है तो कर दो, देखो ये जरा ये कैंसिल हुआ, तो ओवरऑल रिएक्शन जो है इक्वेशन क्या बनेगी, overall equation delta R H naught is equal to, ये एक बच जाएगा bond enthalpy of C H plus bond enthalpy of C C L C L, C L C L minus bond enthalpy of C C L और minus bond enthalpy of H C L. अब देखो ये जो लास्ट में इक्वेशन आई है, आपको इसी इक्वेशन को फॉलो करते हुए इसका आंसर निकालना है। एक और डेटा आपको जो है देखो पूछा ये है सी एल सी एल, यानी इसके बारे में इंफॉर्मेशन पूछी है, और नीचे एक और डेटा आपको दे रखा है एक्स और वाई, देखो सी एच और सी सी एल सी एल, ठीक है, ये आपको दो चीजें दे रखी है। तो मैं काम करता हूं, मैं इस सी एच को सी एल सी एल में रिप्लेस कर देता हूं। तो यहां से मैं ऐसा बोल सकता हूं, देखना जरा कि भैया bond enthalpy of C H upon bond enthalpy of C L C L is equal to, ये एक्स अपॉन वाई है, यानी कि this is nine by five. तो in this case bond enthalpy of C H this will be nine C bond enthalpy of C L C L divide by five, ठीक है। तो इसकी जगह मैं ये वैल्यू रख सकता हूं, तो मेरे पास आएगा nine bond enthalpy of C L C L by five plus bond enthalpy of C L C L, ठीक है, और minus bond enthalpy of C C L minus bond enthalpy of H C L. देखो जी ये इक्वेशन अपने पास बन गई है। अब इस इक्वेशन में हमारे पास सबकी वैल्यू है। आप ध्यान से देखना कि bond enthalpy of C L C L, तो सी एल सी एल तो मेरे को कैलकुलेट करना है, ठीक है। हीट ऑफ रिएक्शन आपको दे रखा है माइनस का 25, यानी कि डेल्टा एच, इसकी वैल्यू माइनस का 25 दे रखी है। क्लियर बात। ये वैल्यू मेरे को कैलकुलेट करनी है। सी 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 एल, ये जो है वो एक्चुअल में, अ, ये पूरा तो मेरे को कैलकुलेट करना, आप इन दोनों को ऐड कर सकते हो। सी सी एल, सी सी एल का जो डेटा है वो है 84, क्लियर, और H C L, H C L का डेटा है 103। तो सिंपल सा काम है, इसको आपको क्या करना है, सॉल्व करना है। तो वैल्यू रखिए, इसको जब आप सॉल्व करोगे तो अपने पास आएगा 57.85, ठीक है। तो ये है अपने पास क्वेश्चन नंबर 81। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Heat of neutralisation is greater than 13.7 kilo calorie. देखो हम बोलते हैं कि normally heat of neutralisation acid base के नेचर पर डिपेंड करता नहीं है, चाहे कोई भी एसिड हो कोई भी बेस हो, हमेशा 13.7 किलो कैलोरी पर इक्विवेलेंट हीट रिलीज होती है। लेकिन भैया एचएफ और स्ट्रॉन्ग बेस के केस में ऐसा नहीं होता है, यहाँ पर ये जो है वो ज्यादा होती है। ये होता है आयोनाइजेशन के, सॉरी हाइड्रेशन के कारण, ठीक है ना। हाइड्रेशन एनर्जी जो है वो बहुत ज्यादा, एचएफ को जब पानी में मिलाते हैं तो हाइड्रेशन एनर्जी बहुत ज्यादा रिलीज होती है, इसलिए ओवरऑल जो हीट रिलीज होगी वो 13.7 से क्या होती है, ज्यादा होती है। ये इसका आप एक्सेप्शन मान लो या याद रख लो जो भी है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 83, ये आपको बोल रहा है कि 36 ml of pure water takes 100 second to evaporate from a vessel and heater connected to an electric source which deliver 806 watt, the delta H vaporization of H2. पहली बात तो ये डेल्टा एच वेपराइजेशन जो है वो हम हमेशा पर मोल के लिए करते हैं। आपको 36 ml water दे रखा है और ml pure water है, और आपको ये पता होना चाहिए कि प्योर वाटर की जो डेंसिटी होती है H2O की, ये होती है 1 ग्राम पर ml। इसका मतलब 36 ml का मास कितना होगा, 36 ग्राम, और 36 ग्राम का मतलब कितना मोल हो गया, 2 मोल। यानी कि ये जो पावर डिलीवर हो रहा है ये 2 मोल के लिए है, है ना। तो मैं ऐसे बोलूंगा कि एनर्जी, एनर्जी देखो पावर होता है हमारे पास क्या, ई बाय टी, तो energy required for 2 moles of water, तो ये मैं बोलूंगा कितना, 806 इंटू 100, क्योंकि टाइम कितना 100, पावर कितना है 806। तो एक मोल के लिए कितनी एनर्जी चाहिए, ये चाहिए 806 इंटू 100 डिवाइड बाय 2, तो ये हमारे पास आ गया कितना, 403 into hundred joule per mole. अब किलो में पूछा है तो इसको 1000 से क्या कर दो, डिवाइड कर दो, तो आंसर आ जाएगा कितना, 40.3 किलो जूल पर मोल। तो ये है क्वेश्चन नंबर 83। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। बहुत ही सीधा सा क्वेश्चन है, आपको जो है energy equivalent to 1 erg, 1 joule and 1 calorie is in order. तो भैया आपको पता होना चाहिए कैलोरी सबसे बड़ी होती है, कैलोरी के बाद जूल, जूल के बाद में कौन आता है, अर्ग आता है अपने पास। तो इसमें तो कुछ सोचने वाली बात नहीं है। उम्मीद करते हैं आपका क्वेश्चन सही हुआ होगा। क्वेश्चन नंबर है अपने पास 85, the volume of a gas decreases from 500 cc to 300 cc when a sample of gas is compressed by an average pressure of 0.6 atm. During this process 10 joule of heat is liberated, the change in internal energy. देखो जी, कि आपको पता है कि delta E, first law of thermodynamics क्या कहता है, delta E is equal to Q plus W. तो पहले तो Q की वैल्यू कितनी है, देखो हीट जो है वो क्या हो रही है, यहाँ पर रिलीज हो रही है, तो release heat will be taken as negative. तो ये कितना आया, ये अपने पास आया कितना, 10 जूल, माइनस का 10 जूल। हीट जो है वो आपको Q की वैल्यू कितनी लेनी है, माइनस का 10 लेनी है। फिर इसके बाद में हमारे पास अगला है, बात करनी है W की। तो W is equal to हम जानते हैं माइनस पी एक्सटर्नल, और ये आता है V2 minus V1 या डेल्टा V कर दो, एक ही बात होता है। तो P external तो कितना है, 0.6 है, V2 minus V1 आपको करना है, तो भैया पहले the volume of gas decrease from 500 to 300, यानी कि अगर मैं इसको लीटर में कन्वर्ट करूंगा तो 0.3 माइनस कितना हो जाएगा, 0.5 हो जाएगा। बोले तो कितना, माइनस का 0.2, और माइनस का 0.2 होने का मतलब माइनस माइनस प्लस, यानी कि 0.6 इंटू 0.2 हो जाएगा, तो यानी ये आ गया 0.12। क्लियर बात। अब ये आया है लीटर एटमॉस्फेयर में, this is in litre atmosphere, तो इसको जूल में बदलना पड़ेगा क्योंकि ये जूल में है, तो इसको जूल में बदलूंगा तो इसको 101.3 से क्या करूंगा, मल्टीप्लाई करूंगा, ठीक है। तो अब जो है मैं दोनों को ऐड कर सकता हूं, तो delta E is equal to minus ten plus point one two into one zero one point three. Clear बात। और इसको आप जो है वो जब सॉल्व करोगे तो ये अपने पास अप्रोक्सीमेटली आएगा कितना, 2.16 जूल। तो ये है क्वेश्चन नंबर 85। आगे के कुछ क्वेश्चन जो है वो ऑर्गेनिक में आपने डिस्कस कर लिए होंगे। हम अगेन एक बार फिजिकल वाले पोर्शन की तरफ आते हैं। तो देखो क्वेश्चन नंबर 93 से स्टार्ट करते हैं। ये आपको बोल रहा है the bond dissociation energy needed to form benzyl radical from toluene. देखो कि ये हमारे पास जो है वो टोलुइन है, और टोलुइन से हमें क्या करना है, एक तो बेंजाइल रेडिकल बनाना है, ये रेडिकल बनाना है, यानी कि यहां पर बॉन्ड कौन सा तोड़ना है, कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड ब्रेक करना है। और फिर जो है वो यही काम हमें मीथेन से कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड, यहां पर भी कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड ही ब्रेक करना है और मिथाइल रेडिकल बनाना है। तो यहां ज्यादा एनर्जी चाहिए कि यहां ज्यादा एनर्जी चाहिए? तो यहां ज्यादा एनर्जी चाहिए होगी। क्यों?
क्योंकि ये वाला बॉन्ड आसानी से ब्रेक होगा। क्यों? क्योंकि ये वाला जो रेडिकल बना है ये रेजोनेंस की वजह से ज्यादा स्टेबल है, ज्यादा स्टेबल चीज आसानी से बनेगी। तो ये वाला जो कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड है ना, ये क्या है, ये वीक है। तो the bond dissociation energy needed to form benzyl radical from toluene is less than the formation of methyl radical from methane. तो ये इससे क्या होगी, कम होगी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं। क्वेश्चन नंबर 94 देखिएगा, आपको बोला which of the following defines enthalpy of solution. तो एंथैल्पी ऑफ सॉल्यूशन क्या होता है, जब किसी भी सब्सटेंस के एक मोल को हम एक्सेस ऑफ सॉल्वेंट में, एक्सेस ऑफ सॉल्वेंट में मिलाते हैं तो जो भी रिलीज या एब्जॉर्ब एनर्जी होती है उसी को हम क्या बोलते हैं, उसी को हम बोलते हैं एंथैल्पी ऑफ सॉल्यूशन। तो यहाँ पर कोई सॉल्वेंट में, ये तो आयोनाइजेशन है, this is also ionization. ये देखो यहाँ पर फाइव एच टू ओ था, है ना, देखो जैसे इसमें और इसमें क्या डिफरेंस है, यहाँ पर केवल पांच एच टू ओ यानी कि सॉल्वेंट का अमाउंट फिक्स है, this is integrated heat of solution. ठीक है, तो अमाउंट फिक्स है तो ये तो नहीं होगा। यहाँ पर एक्सेस है कि भाई पांच एच टू ओ पहले से था और बहुत सारा पानी मिला दिया, तो अब कितने एच टू ओ है हमें पता नहीं है, इसलिए पूरा का पूरा किसमें चला गया, एक्वस में चला गया। तो थर्ड वाला जो है वो क्या होगा, करेक्ट होगा। नेक्स्ट अपन क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 95, क्वेश्चन नंबर 95 है, the standard heat of combustion of aluminium is minus का 837.8 kilo joule per mole at 25 degree centigrade. If aluminium react with O2 at 25, which of the following releases 250 kilo calorie of heat? देखो जी, हमारे पास कंडीशन ऐसी कि एल्यूमिनियम और O2 आपस में रिएक्शन कर रहे हैं तो क्या बनेगा, Al2O3 बनेगा। क्लियर बात। इसको थोड़ा सा सॉल्व कर लेते हैं, इसको बैलेंस कर लेते हैं रिएक्शन को। तो यहाँ 2 लगा दूंगा, यहाँ 3 लगा दूंगा और यहाँ पर कितना लगा दूं, 4 लगा दूं। क्लियर बात। तो अब यहाँ पर जो है वो आपको ऐसा दे रखा है कि भैया एल्यूमिनियम की heat of combustion, the standard heat of combustion minus का 837.8 किलो जूल है, नीचे किलो कैलोरी में दे रखा है, तो मैं इसको जो है वो क्या कर लेता हूँ, जूल में कन्वर्ट कर लेता हूँ। तो आपको कितनी हीट रिलीज करवानी है, आपको हीट रिलीज करवानी है 250, यानी डेल्टा एच होना चाहिए कितना, 250 इंटू इसको 4.2 से मल्टीप्लाई कर देता हूं, ये अपने पास किलो जूल में आ गया। क्लियर बात, ठीक है। अब भैया एक मोल से जो है वो इतनी हीट रिलीज होती है, तो मैं चेक कर लेता हूं इतनी एनर्जी कितने मोल से रिलीज होगी। तो इसके लिए जो है मोल्स ऑफ एल्यूमिनियम ये मैं निकालूंगा, तो ये मेरे पास आएगा 250 fifty into four point two and divide by कितना, 837.8। ठीक है, तो मेरे पास जो है वो एल्यूमिनियम के इतने मोल, इतने मोल एल्यूमिनियम के होंगे, इतने मोल एल्यूमिनियम के होंगे तो 250 किलो कैलोरी हीट जो है वो रिलीज होगी।
तो भैया ये जो मोल है ये आप देख पा रहे हो जो है वो एक से तो क्या आ रहे हैं, ज्यादा ही आ रहा है, क्योंकि 250 इंटू फोर है, तो ये 1000 हो गया, तो 1000 बाई 837 तो क्या होगा, एक, एक से ज्यादा ही आएगा। तो the reaction of, ये तो हो नहीं सकता कि इतने मोल की रिएक्शन हो, ये भी हो नहीं सकता इतने मोल की रिएक्शन हो। तो चेक कर लेते हैं कि इतने मोल एल्यूमिनियम से A L two O three कितना बनता है, क्योंकि इतना मोल एल्यूमिनियम रिएक्शन करेगा तो A L two O three की भी कुछ अमाउंट बनेगा, और जितना अमाउंट इसका बनेगा उस फॉर्मेशन से भी इतनी ही हीट रिलीज होगी जितनी ये बोल रहा है। तो इस केस में जो है मैं काम करता हूं, इतने मोल एल्यूमिनियम से A L two O three के कितने मोल बनते हैं मैं ये चीज निकालता हूं। तो मैं यहां पर ऐसा लिखूंगा, देखो मोल कंसेप्ट के तरीके से N A L divide by four is equal to N A L two O three divide by two, क्या भाई इसके रिएक्टिंग मोल डिवाइड बाय इसका स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट, इसके फॉर्म्ड मोल डिवाइड बाय इसका स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट, ये दो से दो क्या हो गया कैंसिल, तो N A L two O three इसके कितने मोल बनेंगे, तो इसके मोल बनेंगे एल्यूमिनियम से कितने, आधे, या तो ऐसे कर लो, या इसके चार मोल से इसके दो मोल बनते हैं तो एक से कितना बनेगा, एक बटे दो बनेगा, तो इतने से कितना बनेगा वो निकाल लो। कैसे भी कोई भी तरीका आप काम में ले सकते हो। तो 250 fifty into four point two divide by eight thirty seven point eight and divide by two, इसको सॉल्व करोगे तो ये आएगा point six two four mole. तो इसका मतलब यह है कि भैया इतने मोल A L two O three के बनेंगे ना तो 250 किलो कैलोरी हीट क्या होगी, रिलीज होगी। तो ऑप्शन नंबर सेकंड जो है वो क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं क्वेश्चन कंसेप्ट समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर देखना 96, आपको बोल रहा है कि state which of the following statement is true, कौन सा सही है, ठीक है, ओके। तो आपको बोल रहा है कि the first law of thermodynamics is not adequate in predicting the direction of the process. Statement पर आते हैं अभी, पहले बाकी के स्टेटमेंट चेक करते हैं कि in an exothermic reaction the total enthalpy of formation of product is greater than that of reactant. देखो एक्सोथर्मिक रिएक्शन है और ये हीट ऑफ फॉर्मेशन की बात कर रहा है, तो heat of reaction heat of formation के पदों में हम कैसे निकालते हैं कि total heat of formation of product minus total heat of formation of reactant, ठीक है। तो total delta H exothermic reaction के लिए नेगेटिव आना चाहिए, तो इसके लिए जरूरी है कि रिएक्टेंट की हीट ऑफ फॉर्मेशन प्रोडक्ट से ज्यादा हो, है ना। अब इसने बोला है in exothermic reaction total enthalpy of formation of product is greater than, ना रिएक्टेंट की ज्यादा होगी तो एक्सोथर्मिक रिएक्शन आएगी, इसलिए ये स्टेटमेंट गलत है, ठीक है। The standard enthalpy of formation of diamond is zero. Diamond की जीरो होती है क्या? डायमंड थोड़ी ना थर्मोडायनेमिक रेफरेंस स्टेट है। कार्बन की थर्मोडायनेमिक रेफरेंस स्टेट तो कौन सी है? वो तो ग्रेफाइट है। ग्रेफाइट के लिए जीरो होती है, डायमंड के लिए जीरो नहीं होती, इसलिए ये स्टेटमेंट गलत है। Next, It is possible to calculate the value of delta R H for the reaction. बिल्कुल भैया, इस रिएक्शन से हम कैलकुलेट कर सकते थे अगर बी आर लिक्विड स्टेट में ना होता तो, क्योंकि हमें पता है कि बॉन्ड एंथैल्पी जो है वो केवल गैस स्टेट के लिए डिफाइन होती है। हाँ, अगर आपको एडिशनल डेटा ये दे रखा हो delta vaporisation of B R two liquid, अगर अपने पास ये डेटा दे रखा हो तो इस रिएक्शन की हेल्प से हम निकाल सकते हैं, लेकिन केवल इस रिएक्शन की हेल्प से हम डेल्टा एच की वैल्यू नहीं कैलकुलेट कर पाएंगे। अब बात करते हैं फर्स्ट की। First law of thermodynamics not adequate to, uh, predicting the direction of the process. ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, इसलिए सेकंड लॉ की जरूरत पड़ी थी, क्योंकि फर्स्ट लॉ से first law energy conservation law होता है, ये energy neither be created nor be destroyed, लेकिन एनर्जी का एक बॉडी से दूसरी बॉडी तक फ्लो किस एक्सटेंट तक होता है ये हमें फर्स्ट लॉ नहीं बताता है। क्लियर है बात? तो भैया ये है अपने पास क्वेश्चन नंबर 96। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 97 देखिएगा। ये आपको बोल रहा है कि the difference between the heat of reaction at constant pressure and at constant volume. Heat of reaction at constant pressure का मतलब होता है डेल्टा एच, और heat of reaction at constant volume का मतलब होता है डेल्टा ई। और आपको अच्छे से पता है दोनों में रिलेशन क्या होता है, delta H equal to delta E plus delta N G R T, ये दोनों में रिलेशन होता है। और आपको जो चीज पूछी है वो ये है कि delta H minus delta E, आपको इसकी पूरी की वैल्यू पूछी है, किसके बराबर होगा, डेल्टा एन जी आर टी के बराबर होगा। सारी चीजें आपके पास क्वेश्चन में है। तो डेल्टा एन जी देखना इस रिएक्शन का कितना होगा, ये तो लिक्विड है, इसको तो शामिल करेंगे नहीं, ये कितना होगा, ये गैस का 12 और ये इधर गैस का जो है वो कितना है 15 है, तो डेल्टा एन जी की वैल्यू है कितनी, माइनस थ्री। अब आर की वैल्यू जो आपको किलो जूल में पूछे तो आर की वैल्यू आप ले लो ट्वेंटी फाइव बाई थ्री, हाँ आठ पॉइंट तीन वाली ले लो, और टेम्परेचर आपको दे रखा होगा कितना है 298, तो टेम्परेचर है जी मेरे पास कितना 298। सारी चीजें अपने पास है क्वेश्चन में, आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। इसको सॉल्व करोगे तो ये अपने पास आएगा माइनस का सेवन पॉइंट फोर थ्री, ठीक है। तो ये था क्वेश्चन नंबर 97। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 98। देखिएगा आपको बोला given the following standard enthalpies of formation which elements will react exothermically with SiO2 to make SI। ठीक है, आपको जो है वो तीन चार नीचे कंपाउंड दिए गए हैं और आपको बोला कि कौन सा एलिमेंट सिलिकॉन के साथ रिएक्शन, अ, मतलब SiO2 के साथ रिएक्शन करके एक्सोथर्मिक रिएक्शन होनी चाहिए। मैं एक रिएक्शन लिखता हूं, देखो कैसे कि एक तो SiO2 के लिए हीट ऑफ फॉर्मेशन दिया है और बाकी चार अदर भी है, magnesium oxide, C R two O three और C O two L I two, इन सब के लिए भी आपको क्या दे रखा है, हीट ऑफ फॉर्मेशन। क्वेश्चन आपको ये बोलना चाहता है कि SiO2 की रिएक्शन मैं कौन से एलिमेंट के साथ करवाऊं ताकि एक्सोथर्मिक रिएक्शन हो। मान लो मैं एक एक करके चारों के साथ रिएक्शन करवाता हूं। सबसे पहले मैंने रिएक्शन करवाई किसके साथ, मैग्नीशियम के साथ। तो मैग्नीशियम के साथ रिएक्शन करवाऊंगा तो मेरे पास क्या बनेगा, MgO, और बोल रहा है कि SiO2 को किसमें कन्वर्ट करना है, सिलिकॉन में कन्वर्ट करना है। रिएक्शन को मैं बैलेंस कर लेता हूं, बैलेंस करना जरूरी है। तो बैलेंस करूंगा तो यहां पर दो है तो यहां दो लगा देता हूं और यहां पर भी दो लगा देता हूं। अब देखिएगा कि इस रिएक्शन के लिए मैं हीट ऑफ फॉर्मेशन निकालता हूं। तो हीट ऑफ फॉर्मेशन अगर मैं या हीट ऑफ रिएक्शन इसके लिए लिखता हूं तो heat of reaction in terms of heat of formation हम कैसे निकालते हैं कि total heat of formation of product minus total heat of formation of reactant. अब देखो सिलिकॉन तो अपनी थर्मोडायनेमिक रेफरेंस स्टेट में है, तो इसके लिए तो कितना होगा, जीरो। मैग्नीशियम ऑक्साइड का हीट ऑफ फॉर्मेशन आपको दे रखा है कितना, माइनस का 601, तो ये ओवरऑल हो जाएगा क्योंकि दो मोल है तो माइनस का 1202, ठीक है। फिर माइनस इधर मैग्नीशियम अपनी जो है वो क्या है, थर्मोडायनेमिक रेफरेंस स्टेट में है, तो इसके लिए again heat of formation zero. Silicon SiO2 के लिए माइनस का कितना है, माइनस का है जी 910। आप देखो कितना आएगा, माइनस का 1202 और ये प्लस का 910। ओवरऑल सॉल्व करूंगा तो ये क्या आने वाला है, नेगेटिव ही आने वाला है, यानी कि मैग्नीशियम वो एलिमेंट है जिसके साथ मैं अगर SiO2 की रिएक्शन करवाऊंगा तो एक्सोथर्मिक रिएक्शन होगी। ऐसे ही मेरे को क्रोमियम चेक करना है, मेरे को CO2 carbon check करना है, मेरे को Li2O check करना है। तो जब आप चेक करोगे तो दो एलिमेंट के साथ ऐसा आएगा, एक तो आएगा मैग्नीशियम, दूसरा लिथियम, बाकी किसी के साथ भी ये वाली वैल्यू नेगेटिव नहीं आएगी, बाकी दो में पॉजिटिव आएगी। अगर आप यहां पर क्रोमियम और कार्बन आप चाहे तो चेक करके देख लो, रिएक्शन लिखो, रिएक्शन बैलेंस होनी जरूरी है, तरीका जो है वो सेम जो मैंने अभी आपको बताया। तो उम्मीद करता हूं क्वेश्चन का कंसेप्ट आपके समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 99 आपको क्या बोल रहा है कि consider the following reaction during in an automobile engine. एक आपको रिएक्शन दे रखी है delta H delta S delta G. ध्यान से देखिएगा, ये एक हाइड्रोकार्बन है और ये हाइड्रोकार्बन का क्या हो रहा है, कंबशन हो रहा है। तो जितने भी कंबशन की रिएक्शन है वो सारी की सारी एक्सोथर्मिक होती है, तो डेल्टा एच तो कैसा आएगा, नेगेटिव आएगा। कंबशन हमेशा एक स्पॉन्टेनियस प्रोसेस है जिसको इग्निशन की जरूरत, जिसको इनिशिएशन की जरूरत होती है, तो डेल्टा जी भी इसका कैसा आएगा, नेगेटिव आएगा। Delta H negative, delta G negative. और आप चाहो तो इसके लिए एंट्रोपी चेंज ऐसे चेक कर सकते हो। इधर टोटल गैसियस मॉलिक्यूल कितने हैं, 25, और इस तरफ टोटल गैसियस मॉलिक्यूल कितने हैं, आ, ये हो गए 16, मतलब 25 से तो क्या आ रहा है, ज्यादा आ रहा है, इसका मतलब डेल्टा एस कैसा है, पॉजिटिव। तो इसके लिए डेल्टा एस तो पॉजिटिव होगा, यानी नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव, तो ऐसा एक ही ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर फोर्थ। ठीक है, क्वेश्चन लास्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन है 100, which of the following must be zero for an isochoric process. Isochoric process हम बोलते हैं तो भैया वॉल्यूम क्या रहता है, कांस्टेंट रहता है, तो वॉल्यूम कांस्टेंट है तो डेल्टा we क्या आना चाहिए, जीरो, डीवी भी जीरो आना चाहिए। अब इन दोनों में से मस्ट बी जीरो, तो भैया मस्ट बी जीरो है dV, dV equal to zero होगा ना, वो आइसोकोरिक होगा ही होगा, गारंटी है। लेकिन डेल्टा वी अगर जीरो होगा, ये अगर जीरो है, केवल डेल्टा वी जीरो है, तो वो आइसोकोरिक है, ये गारंटी नहीं है। एग्जाम्पल समझने की कोशिश करेंगे, देखिएगा। मान लो मैंने आपको एक ग्राफ दिया है टी और वी का, हाँ जी, क्या मैंने जो है वो ग्राफ जो है वो कुछ ऐसा है कि एक कोई प्रोसेस है, मान लो यहां से स्टार्ट हुआ, पॉइंट ए से पॉइंट बी तक गया। अब आप ध्यान से देखना कि इनिशियल और फाइनल पॉइंट का वॉल्यूम क्या है, सेम है। यहां पर वॉल्यूम जितना होगा उतना ही वॉल्यूम बी पॉइंट पर है। तो इसके लिए डेल्टा वी क्या है, डेल्टा वी तो जीरो है, ठीक है। लेकिन इसके लिए मैं डीवी की बात करूं, आप देखो मैं अगर यहां पर जो है वो एक एलिमेंट लेता हूं डीवी, तो dV not equal to zero, ठीक। मैं क्या इस प्रोसेस को आइसोकोरिक बोल सकता हूं क्या? ये प्रोसेस आइसोकोरिक नहीं है। हाँ, अगर ये प्रोसेस ऐसा है, ठीक है, इधर v इधर t, ये a ये b, अब यहां पर देखो dv भी जीरो है और डेल्टा v भी जीरो है, दोनों जीरो है, ये आइसोकोरिक है। ये आइसोकोरिक प्रोसेस नहीं, ये एक पॉलीट्रोपिक प्रोसेस है। तो ध्यान रखना कि आइसोकोरिक प्रोसेस के लिए dv zero होना चाहिए, डेल्टा v zero होता है। अगर dv zero हो गया तो डेल्टा v zero होगा, ठीक है, लेकिन डेल्टा v zero है तो dv zero होगा ऐसा जरूरी नहीं है। तो ऐसे ही हम यही सेम चीज लगती है आइसोबैरिक में भी कि भैया डीपी की value must be zero, isothermal dT की वैल्यू मस्ट बी जीरो, ठीक है, आइसोकोरिक डीवी की वैल्यू मस्ट बी जीरो। Clear है? तो उम्मीद करता हूं आपका कंसेप्ट जो है वो क्लियर हो गया होगा। तो ये था अपना पेपर, अच्छा पेपर था, उम्मीद करते हैं आपने अच्छा स्कोर किया होगा। Thank you.
Hello students, how are you? Myself Rajendra Verma, team chemistry. बेटा मैं आप लोगों के साथ mid session test series third paper में ऑर्गेनिक CHEMISTRY का पोर्शन डिस्कस करने जा रहा हूं। ठीक है, उम्मीद कर रहा हूं कि आपका ये पेपर अच्छा गया होगा। ऑर्गेनिक CHEMISTRY के हाइड्रोकार्बन पार्ट में आपको किसी भी क्वेश्चन में अगर कहीं कोई डाउट है तो आप ये वीडियो देख करके उस क्वेश्चन डाउट को रिमूव कर सकते हैं। ठीक है बेटा, करें शुरू? तो शुरू करते हैं बेटा। इसमें आपके पास क्वेश्चन नंबर 51 जो है, a dibromo derivative of an alkane, dibromo derivative of an alkane reacts with sodium metal to form an alicyclic hydrocarbon. The derivative is, alkane का एक डाइब्रोमो व्युत्पन्न है, सोडियम धातु के साथ क्रिया करता है और कैसा यौगिक बनाता है, एलिसाइक्लिक हाइड्रोकार्बन बनाता है। तो आपको इसमें आइडेंटिफाई क्या करना है, वो डेरिवेटिव आपको आइडेंटिफाई करना है, कौन सा डेरिवेटिव आपने इसको स्टार्टिंग में लिया होगा। तो एक एक करके हम डिस्कस कर लेते हैं। टू टू डाइब्रोमोब्यूटेन, Two two dibromobutane, one one dibromopropane, one four dibromobutane, one one dibromo ethane. Sodium metal के साथ आप जब इसकी रिएक्शन करवाएंगे तो आपका पास प्रोडक्ट कैसा होना चाहिए? एलिसाइक्लिक हाइड्रोकार्बन होना चाहिए। और ये तभी संभव है जब आपके पास डाइब्रोमो डेरिवेटिव कैसा हो, टर्मिनल, टर्मिनल हो बेटा दोनों साइड। ये नहीं ले सकते हम, जैम डाइहेलाइड आप यूज नहीं कर सकते, एल्कीन बना देगा ये तो। ये जैम है, इसको भी आप यूज नहीं कर सकते। इसको यूज करेंगे सोडियम मेटल के साथ तो आप इससे प्रोडक्ट बना पाएंगे। कैसे बनाएंगे देखो, सोडियम मेटल के साथ जब आप इसको यूज करेंगे तो यहां से ये रिमूव होंगे, फ्री रेडिकल मैकेनिज्म रहेगा बेटा आपके पास, और इंट्रामोलिक्यूलर कपलिंग रिएक्शन इसमें हो जाएगी। तो आपको यहां क्या मिलेगा? साइक्लोब्यूटेन। और साइक्लोब्यूटेन किसमें काउंट होता है बेटा? एलिसाइक्लिक हाइड्रोकार्बन में काउंट होता है। तो आपका आंसर क्या आ जाएगा? थर्ड आंसर आ जाएगा, वन फोर डाइब्रोमो ब्यूटेन। ठीक है बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हम। Methane can be prepared by, methane किसके द्वारा बनाया जा सकता है? चार रिएक्शन आपके सामने हैं और आपको चेक करना है मीथेन किससे बना सकते हैं। पहला है soda lime decarboxylation, soda lime विकार्बोक्सिलीकरण, क्या इससे मीथेन बना सकते हैं? चलो देखते हैं बेटा। अगर मैं इसको सोडा लाइम के साथ यूज करूं तो ये रिमूव हो जाएगा और आपके पास यहां मीथेन बन जाएगा। यानी कि आप फर्स्ट से मीथेन बना सकते हैं। कॉल्बे इलेक्ट्रोलाइसिस से आप क्या मीथेन बना सकते हैं बेटा? कॉल्बे इलेक्ट्रोलाइसिस से मीथेन नहीं बनता है। वुर्ट्ज रिएक्शन से भी मीथेन आप नहीं बना सकते हैं। Hydrogenation of alkene, hydrogenation of alkene, इसमें अगर हम हाइड्रोजन ऐड करेंगे तो भी मीथेन नहीं मिलेगा हमें। तो आपका आंसर कौन सा हो जाएगा? फर्स्ट। फर्स्ट ऐसा है जिससे आप क्या बना सकते हैं? मीथेन बना सकते हैं। बाकी तीनों ऑप्शन ऐसे हैं जिनसे आप मीथेन नहीं बना सकते। ठीक है बेटा, An organic compound has a terminal triple bond. Terminal triple bond एक ये कंडीशन होनी चाहिए, ठीक है, सीमांत त्रिबंध रखता है, ये ध्यान रखना आपको। Which can be indicated by its reaction with which of the following, यानी कि सीमांत त्रिबंध रखता है, इसको आप इनमें से किसकी सहायता से पता लगा सकते हैं, कौन सा रिएजेंट सूटेबल है टर्मिनल ट्रिपल बॉन्ड को आइडेंटिफाई करने के लिए, ये आपसे पूछा गया है। तो B R two C C L four, B R two C C L four unsaturation test में काम आता है, अनसैचुरेशन टेस्ट में काम आता है। इससे ये नहीं पता लगता है कि आपके पास टर्मिनल ट्रिपल बॉन्ड है या नहीं है, तो इसमें फर्स्ट आंसर तो नहीं हो सकता। Cold diluted KMnO4 Baeyer's reagent, ये भी आपके पास अनसैचुरेशन टेस्ट, असंतृप्तता परीक्षण के अंदर काम में आता है, तो ये भी आपका आंसर नहीं हो सकता बेटा। AgNO3 plus NH4OH, इसको हम यूज कर सकते हैं, ये आंसर हो जाए। अगर आपके पास कोई भी एल्काइन टर्मिनल ट्रिपल बॉन्ड के साथ है और आपने उसमें टॉलेंस रिएजेंट को यूज किया है, टॉलेंस रिएजेंट को यूज किया है, तो जो प्रोडक्ट बनेगा वो होगा व्हाइट पीपीटी, श्वेत अवक्षेप होगा, पता लग जाएगा। सोडियम ड्राई ईथर आप इसमें यूज नहीं कर सकते हैं, तो आपके पास आंसर क्या आ जाएगा बेटा, थर्ड आंसर आ जाएगा। थर्ड आंसर से आप टर्मिनल ट्रिपल बॉन्ड को आइडेंटिफाई कर सकते हैं, ठीक है। Which of the following is not suitable to form an alkene? ऐसा कौन सा है जिससे आप एल्कीन बनाने के लिए सूटेबल नहीं है, कौन सा एल्कीन बनाने के लिए उपयुक्त नहीं है, ये पता लगाना है। पहला केस देखें आप, पैलेडियम चारकोल है, हाइड्रोजन है, इसके साथ में यहां मेंशन किया गया है क्विनोलिन। क्विनोलिन यहां पर क्या काम करेगा, उत्प्रेरक विष का काम करेगा, पॉइजन फॉर कैटलिस्ट काम करेगा ये। तो यहां पर आप एल्कीन बना सकते हैं और वो एल्कीन भी कैसा होगा, सिस। सेकंड अगर अपन चेक करें इसमें सेकंड से एल्कीन नहीं बनेगा बेटा। यहां पर आपके पास ये एसिडिक हाइड्रोजन अवेलेबल है और साथ में आपके पास सोडियम मेटल है, तो यहां पर जो प्रेफर करेंगे वो ये होगा बेटा, प्लस में हाइड्रोजन गैस। थर्ड में आप देखें, थर्ड में एलिमिनेशन रिएक्शन है, विलोपन अभिक्रिया है, और एलिमिनेशन रिएक्शन से थर्ड में आपके पास C S three C H double bond C H two alkene बन रहा है। फोर्थ भी आपके पास एलिमिनेशन प्रोसेस है, डिहाइड्रेशन, निर्जलीकरण, तो इसमें भी आप एल्कीन बना सकते हैं। तो प्रश्न आपसे पूछा है not suitable to form an alkene, alkene को बनाने के लिए इनमें से कौन सा उपयुक्त नहीं है, तो कौन सा आंसर जाएगा बेटा? सेकंड आंसर जाएगा। सेकंड क्यों जाएगा? क्योंकि सेकंड में टर्मिनल कार्बन, ये जो ग्रुप है टर्मिनल, इसके साथ जो हाइड्रोजन है ये एसिडिक नेचर का है, इसलिए ऐसा हो जाएगा। कोई कंपाउंड ए है, ओजोनोलाइसिस करना है, वो भी कौन सा बेटा? Reductive ozonolysis, Zn plus H two O दे रखा है, रिडक्टिव ओजोनोलाइसिस है, तो आपको मिल क्या रहा है ये देखें, acetaldehyde is formed as an as a product, एक प्रोडक्ट आपको एसिटल्डिहाइड मिल रहा है। चलो देख लेते हैं। पहला ऑप्शन है पेंट वन ईन, दूसरा ऑप्शन है टू मिथाइल ब्यूट टू ईन, तीसरा ऑप्शन है पेंट टू ईन, चौथा है बोथ सेकंड एंड थर्ड। चलो देखते हैं। इसका अगर मैं रिडक्टिव ओजोनोलाइसिस करूंगा तो एसिटल्डिहाइड आपको मिलना चाहिए, acetaldehyde C S three C H O आपको एक प्रोडक्ट के रूप में जरूर मिलना चाहिए। तो इसमें एसिटल्डिहाइड कहीं पर भी नहीं बन रहा है, तो ये तो आपका आंसर नहीं आएगा बेटा। इसका अगर मैं ओजोनोलाइसिस करता हूं रिडक्टिव, तो यहां से मुझे क्या मिलेगा? एसिटल्डिहाइड मिलेगा। ये एसीटोन मिलेगा, लेकिन एसिटल्डिहाइड भी तो मिल रहा है, ठीक है। इसका अगर मैं रिडक्टिव ओजोनोलाइसिस करता हूं तो यहां से मुझे क्या मिलेगा? एसिटल्डिहाइड मिलेगा। एक प्रोडक्ट एसिटल्डिहाइड मिलेगा, दूसरा प्रोपियोन एल्डिहाइड मिलेगा, लेकिन एसिटल्डिहाइड तो मिल रहा है। In the above reaction acetaldehyde is formed as a product, एक प्रोडक्ट, एक उत्पाद के रूप में एसिटल्डिहाइड बनना चाहिए। तो आपके पास आंसर क्या जाएगा बेटा? फोर्थ आंसर क्या जाएगा आपके पास? फोर्थ आंसर आएगा। क्वेश्चन समझ में आ रहा है बेटा आपको? इस रिएक्शन में आपको ए वो कंपाउंड लेना था जिसका रिडक्टिव ओजोनोलाइसिस करें, और रिडक्टिव ओजोनोलाइसिस से क्या बनना चाहिए? एसिटल्डिहाइड बनना चाहिए। दोनों मॉलिक्यूल एसिटल्डिहाइड बन जाता तो भी सही था, एक मॉलिक्यूल एसिटल्डिहाइड बन जाए तो भी ये सही है, तो इसमें फोर्थ आंसर आ गया आपके पास।
एक रिएक्शन दे रखी है और आपको इसमें मेजर प्रोडक्ट ए को आइडेंटिफाई करना है। जरा देखें ध्यान से इसमें रिएक्शन में क्या होगा बेटा। PH CH double bond CH CH3, ये आपके पास है। चलो इसको देख लेते हैं, ठीक है। इसमें मुझे HBr ऐड करना है, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन, इलेक्ट्रॉन स्नेही योग मुझे करवाना है। तो आपको सबसे पहले किस पर फोकस करना चाहिए? इंटरमीडिएट कार्बोकैटायन स्टेबिलिटी पर फोकस करना चाहिए। ये इंटरमीडिएट स्टेबल है, ठीक है। इसके बाद ये इसके साथ रिएक्ट कर जाएगा और ऐसा आपके पास मेजर प्रोडक्ट आ जाएगा बेटा। रिएक्शन कौन सी समझ में आ गई? इलेक्ट्रॉन स्नेही योगात्मक अभिक्रिया, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन। चलो देख लेते हैं ये वाला ऑप्शन किसमें दिया गया है। चलो देखते हैं ये ऑप्शन किसमें दिया गया बेटा, थर्ड में। किसमें दिया गया बेटा? ये थर्ड में ये आपको ऑप्शन दिया गया है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या आ जाएगा? थर्ड। क्वेश्चन समझ में आ रहा है? बात समझ में आ रही है? ठीक है। In which of the following electrophilic addition, electrophilic addition reaction takes place according to Markovnikov rule? कौन सी ऐसी रिएक्शन है जिसमें एडिशन हो रहा है इलेक्ट्रोफिलिक और वो भी किस रूल के अकॉर्डिंग? मार्कोनिकॉफ रूल के अकॉर्डिंग ऐसा होना चाहिए। तो पहली रिएक्शन तो आंसर नहीं हो सकती क्योंकि ये एक सिमेट्रिक एल्कीन है और मार्कोनिकॉफ रूल के लिए एल्कीन कैसा होना चाहिए? अनसिमेट्रिक होना चाहिए। आंसर नहीं आएगा। अनसिमेट्रिक है और इसके अंदर आपके पास मार्कोनिकॉफ रूल के अकॉर्डिंग एडिशन हो जाएगा। इसमें थर्ड ऑप्शन में जब आप रिएक्शन करवाएँगे तो वही पॉइंट अभी जो थोड़ी देर पहले हमने डिस्कस किया था, स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकैटायन आपको चेक करना है बेटा, ठीक है।
ये देखें बेटा, इनमें से ये मोर स्टेबल है, ये लेस स्टेबल है, इस पर फोकस नहीं करेंगे हम, इस पर फोकस करेंगे। तो यहां पर ब्रोमीन अटैच होगा, यहां पर, तो ये तो मार्कोनिकॉफ रूल को फॉलो नहीं कर रहा है, ठीक है। इसमें अगर अपन बात करें तो ये इलेक्ट्रॉन विड्रॉविंग है, तो यहां पर आपके पास जो आंसर आने वाला है ये कुछ ऐसा आएगा बेटा। इलेक्ट्रॉन विड्रॉविंग है तो ये इलेक्ट्रॉन यहां से यहां ट्रांसफर होंगे ना। तो आपसे पूछा है मार्कोनिकॉफ रूल किसमें होना चाहिए, तो आंसर क्या आ जाएगा आपका, सेकंड आंसर आ जाएगा। सेकंड आंसर आएगा जिसमें एडिशन हो रहा है, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन है, और वो भी मार्कोनिकॉफ रूल के अकॉर्डिंग है। A compound decolorize KMnO4 but does not give precipitate with ammoniacal silver nitrate. Decolorize KMnO4. Decolorize KMnO4 का मतलब है कंपाउंड में अनसेचुरेशन है, तो अनसेचुरेशन यहां पर भी है, यहां पर भी है, यहां पर भी है, तो यहां से ये क्लियर हो गया, सेकंड आंसर तो नहीं हो सकता। But does not give precipitate with ammoniacal silver nitrate. Silver nitrate, ammoniacal silver nitrate मतलब टॉलेंस रिएजेंट के साथ प्रेसिपिटेट नहीं देता है। तो टॉलेन रिएजेंट के साथ कौन प्रेसिपिटेट देगा? टर्मिनल एल्काइन देगा बेटा, सीमांत एल्काइन देगा। और यहां कह रहा है अवक्षेप नहीं देता है, तो ये आंसर नहीं हो सकता क्योंकि ये टर्मिनल है, ये भी आंसर नहीं हो सकता क्योंकि ये भी टर्मिनल है। हमें वो लेना है जिसमें एल्काइन नॉन टर्मिनल हो, या एल्कीन होता, लेकिन एल्कीन ऑप्शन इसमें है ही नहीं कहीं। ठीक है, बात समझ में आ गई अच्छे से। Which of the compounds with molecular formula C5H10 yields acetone on ozonolysis? चार कंपाउंड आपके पास है, आपको इसका ओजोनोलाइसिस करना है और प्रोडक्ट क्या बनना चाहिए? एसीटोन। क्या प्रोडक्ट बनना चाहिए बेटा? एसीटोन बनना चाहिए। चलो देखते हैं। थ्री मिथाइल वन ब्यूटेन, इसमें कुछ हो सकता है क्या? ये तो वन ब्यूटेन, ये तो वैसे भी स्ट्रक्चर नहीं बनने वाली है, ठीक है, तो फर्स्ट आंसर तो नहीं रहेगा। सेकंड साइक्लोपेंटेन, इसमें भी कहीं कोई एसीटोन नहीं बनने वाला है, ठीक है। और टू मिथाइल वन ब्यूटीन, इसमें भी एसीटोन नहीं मिलने वाला आपको। Two methyl two butene, two methyl two butene, ये बनेगा एसीटोन। तो आंसर क्या जाएगा आपका? फोर्थ आंसर आ जाएगा। कौन सा आंसर आ गया बेटा आपके पास? फोर्थ आंसर आ जाएगा। क्लियर है? ठीक है। HBr peroxide A B major है। If A is reaction intermediate then identify A and B. यदि ए अभिक्रिया मध्यवर्ती है तो आपको ए और बी की पहचान करनी है बेटा। इसका मैकेनिज्म किस तरह से होगा वो अपन देख लेते हैं पूरा। C S three C H two C H double bond C H two. जब आप इसमें रिएक्शन करवाएँगे तो सबसे पहले आप इसमें ब्रोमीन फ्री रेडिकल का एडिशन करेंगे। पूरा मैकेनिज्म आपको क्लियर होगा, मैं डायरेक्ट इसका यूज कर रहा हूं। ये आपके पास दो इंटरमीडिएट बनने वाले हैं, इनमें से स्टेबल कौन सा होगा? ये स्टेबल होगा क्योंकि यहां पर अल्फा हाइड्रोजन आपके पास ज्यादा है, यहां पर अल्फा हाइड्रोजन कम है। तो रिएक्शन किसके थ्रू प्रोसीड करती है बेटा? मोर स्टेबल इंटरमीडिएट के थ्रू। तो मुझे इसको यूज करना होगा, इसे नहीं, ये मोर स्टेबल है। अब मुझे इसमें क्या ट्रांसफर करना है? हाइड्रोजन ट्रांसफर करना है। ये वो इंटरमीडिएट ए है, ठीक है, और ये आपके पास प्रोडक्ट पी है जो कि मेजर प्रोडक्ट है according to anti Markovnikov rule. अब ये हम देख लेते हैं, ऐसा ए होना चाहिए और वो बी होना चाहिए। देखो बेटा इनमें से आपको कहां लग रहा है? ये लग रहा है, ठीक है, बात क्लियर हो गई।
एक रिएक्शन है एरोमेटिक इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन, क्लोरोबेंजीन बना है, आपसे इंटरमीडिएट पूछा है, वीलैंड इंटरमीडिएट या कहें एरेनियम आयन जो आप इस रिएक्शन में इंटरमीडिएट की फॉर्म में बनाते हैं, तो नो डाउट इसका आंसर क्या आएगा, फर्स्ट आंसर आ जाएगा, इसमें तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। नॉर्मल हेक्सेन को अगर आप इस कंडीशन में यूज करेंगे, नॉर्मल हेक्सेन है तो आपके पास यहां जो प्रोडक्ट होगा वो बेटा क्या होगा, बेंजीन, याद आ रहा है। और बेंजीन का नाइट्रेशन करवाएंगे तो आपके पास यहां जो आंसर आएगा वो आएगा नाइट्रोबेंजीन, तो नाइट्रोबेंजीन आपके पास आंसर आएगा। आपसे पूछा है Q, what is Q, Q पूछा है बेटा आपसे, आंसर क्या आ जाएगा, फर्स्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। KMnO4 के साथ एसिडिक मीडियम है, टेम्परेचर है, तो आप क्या करेंगे, डबल बॉन्डेड जो कार्बन है वहां पर ऑक्सीडेशन करेंगे, और जब ऑक्सीडेशन करेंगे तो ये ब्रेक होकर के यहां पर COOH और COOH आ जाएगा। फोर्थ आंसर। कौन सा प्रोसेस कर रहे हैं, एल्कीन का ऑक्सीडेशन कर रहे हैं बेटा, और एल्कीन में जब ऑक्सीडेशन करते हैं तो डबल बॉन्डेड कार्बन आप देखें यहां भी CH है, यहां भी CH है, दोनों साइड में CH है, इसमें ये कंडीशन रहती है ना, अगर CH है तो COOH बनेगा, हाइड्रोजन नहीं है तो कीटोन बन के रह जाएगा, ठीक है। तो आंसर क्या आएगा आपके पास, fourth answer, oxidation of alkene. कौन सी रिएक्शन है, Friedel Craft reaction. Friedel Craft alkylation है, और फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन में आपको पता है कार्बोकेटाइन बनेगा। कार्बोकेटाइन क्या होगा, रीअरेंज होगा बेटा। अब ये बेंजीन पर अटैच होगा, ये वाला, कौन सा आंसर आएगा, फर्स्ट आंसर आ जाएगा। फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन आपके पास रिएक्शन है। आइडेंटिफाई करेक्ट रिएक्शन, एसिटाइलीन है, रेड हॉट आयरन ट्यूब है, बेंजीन बनेगा, ये रिएक्शन करेक्ट है बेटा।
Alkene plus diluted KMnO4 273 Baeyer's reagent, ये नहीं बनेगा प्रोडक्ट बेटा। ये प्रोडक्ट तब बनता जब यहां पर हाई टेम्परेचर आप यूज करते, एसिडिक मीडिया या एल्कलाइन मीडिया आप यूज करते। रिडक्टिव ओजोनोलाइसिस में कार्बोक्सिलिक नहीं बनता है। कैल्शियम कार्बाइड का हाइड्रोलाइसिस करेंगे तो ये नहीं बनेगा, इसकी जगह क्या प्रोडक्ट आएगा, C2H2, तो ये भी, तो आपका आंसर क्या आ गया बेटा, फर्स्ट आंसर आ गया, ठीक है। Which of the following compound has highest boiling point? Boiling point आप कैसे डिसाइड करते हैं? पहले आप चेक करेंगे एल्केन के केस में molecular mass, molecular mass increase होगा, सरफेस एरिया इंक्रीज होगा, सरफेस एरिया इंक्रीज होगा, इंटरमॉलिक्यूलर अट्रैक्शन इंक्रीज हो जाएगा, तो बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज हो जाएगा। तो आप देखें यहां पर 1 2 3 4 5 कार्बन है, 5 कार्बन, 5 कार्बन, 4 कार्बन, तो आपसे हाईएस्ट पूछा है तो ये तो आंसर हो ही नहीं सकता। फर्स्ट, सेकंड और थर्ड में 5 5 5 कार्बन है, तो ऐसे केस में क्या करेंगे, नंबर ऑफ ब्रांच को इंक्रीज करेंगे तो सरफेस एरिया डिक्रीज होगा, अट्रैक्शन डिक्रीज होगा, बॉइलिंग पॉइंट डिक्रीज होगा। इसका मतलब आपसे पूछा है हाईएस्ट, तो आंसर क्या आएगा, फर्स्ट। बात समझ में आ गई। Identify product of the following reaction. Isopropyl bromide है बेटा, ये है isopropyl bromide, sodium dry ether, कौन सी रिएक्शन है बेटा, वुर्ट्ज़ रिएक्शन है। तो प्रोडक्ट क्या रहेगा आपके पास, ये प्रोडक्ट रहेगा बेटा, 1 2 3 4, 2 3 डाइमिथाइल ब्यूटेन, 2 3 डाइमिथाइल ब्यूटेन आपके पास आंसर आ जाएगा। कौन सी रिएक्शन थी ये, वुर्ट्ज़ रिएक्शन थी। उसी के अकॉर्डिंग जब आप इस रिएक्शन को कंप्लीट करेंगे तो आपको आंसर मिलने वाला है। क्लियर है? आंसर कौन सा रहेगा इसमें, first 2 3 dimethyl butane. Which of the following can be used for unsaturation test? Unsaturation test के लिए आप क्या यूज कर सकते हैं इनमें से? कोल्ड डाइल्यूटेड KMnO4 use कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। Br2CCl4 use कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। तो आंसर क्या आ जाएगा आपके पास, फोर्थ, अनसैचुरेशन, असंतृप्तता परीक्षण के लिए इन दोनों को यूज किया जाता है। अब हम आपके इस पेपर में जो सेक्शन बी है उसमें जो ऑर्गेनिक CHEMISTRY के क्वेश्चन है उनको हम डिस्कस कर रहे हैं। पहला क्वेश्चन आपके पास है फाइंड आउट करेक्ट स्टेटमेंट, सही कथन है। आपको एक रिएक्शन दे रखा है, इस रिएक्शन से रिलेटेड जो भी स्टेटमेंट सही है आपको उसे चेक करना है। चलो शुरू करते हैं।
यही है बेटा, क्लियर है। अब देखो, A gives white precipitate with Tollens reagent. A Tollens reagent के साथ श्वेत अवक्षेप देता है। क्या ये स्टेटमेंट सही है? क्या ये ऐसा करेगा? नहीं करेगा। बी का निर्माण चक्रीय मध्यवर्ती से होता है। B is formed by cyclic intermediate. B ये है और ये साइक्लिक इंटरमीडिएट के थ्रू जा रहा है। आंसर आपका सेकंड हो जाएगा। बी जैम डाइब्रोमाइड है, बी ऐसा नहीं है, जैम डाइब्रोमाइड नहीं है। ए स्थिति समावयवता दर्शाता है, A can show position isomerism, A में कोई पोजीशन आइसोमेरिज्म नहीं है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या आ जाएगा बेटा? सेकंड आंसर आ जाएगा। क्लियर है? Products of the following reaction, एक रिएक्शन दे रखी है आपको, इसका प्रोडक्ट चेक करना है। ओजोनोलाइसिस है, इसको यहां से आप रिमूव करेंगे तो C S three C H two C O O H, oxidative ozonolysis के बारे में बात हो रही है बेटा। C S three C O O H, ये दो प्रोडक्ट आपके पास होने चाहिए बेटा। अब देखो आप इनमें से कौन सा ऐसा है। थर्ड आंसर, कौन सा आंसर आ जाएगा बेटा? थर्ड आंसर आ जाएगा, सही है। Among the following the most reactive towards alcoholic KOH, alcoholic KOH के लिए कौन सबसे ज्यादा क्रियाशील है? अल्कोहलिक KOH के साथ रिएक्शन के बारे में पूछ रहे हैं तो आपके माइंड में क्या आना चाहिए? E2 reaction होनी चाहिए, एलिमिनेशन प्रोसेस आपके माइंड में होना चाहिए। एलिमिनेशन प्रोसेस के लिए दो कंडीशन है, गुड लीविंग ग्रुप है, फास्ट हो जाएगा E2 reaction. उसके बाद 1 डिग्री से मोर रिएक्टिव 2 डिग्री हैलाइड होता है और 2 डिग्री से मोर रिएक्टिव 3 डिग्री हैलाइड होता है। अब आप देखें यहां पर लिविंग ग्रुप की बात करें तो आपके पास लिविंग ग्रुप ब्रोमीन और क्लोरीन है। ये 1 डिग्री है, ये भी 1 डिग्री है, 2 डिग्री और ये भी 2 डिग्री। तो आंसर 1 डिग्री 1 डिग्री तो हो ही नहीं सकता। 2 डिग्री में से देखें, 2 डिग्री में दोनों 2 डिग्री है। अब देखेंगे गुड लिविंग ग्रुप कौन सा है, आंसर कौन सा आ जाएगा? थर्ड आ जाएगा। ठीक है, 1 डिग्री से मोर रिएक्टिव 2 डिग्री, 2 डिग्री से मोर रिएक्टिव 3 डिग्री और फिर गुड लिविंग ग्रुप।
Identify statement C two H six C L two sunlight C H three C H two C L plus H C L. अब इस रिएक्शन से रिलेटेड देखना आपको सही कथन। It is free radical substitution. ये रिएक्शन कौन सी होती है? मुक्त मूलक प्रतिस्थापन। बिल्कुल आपका आंसर आपको मिल गया बेटा। C H bond cleavage in chain initiation, chain initiation श्रृंखला प्रारंभ में सी एच बॉन्ड नहीं बेटा, क्लोरीन का बॉन्ड ब्रेक होता है, ये होता है चेन इनिशिएशन, तो ये नहीं है। इलेक्ट्रॉन स्नेही प्रतिस्थापन, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन, ये भी नहीं होगा। Chain, its chain initiation step is exothermic, exothermic नहीं, चेन इनिशिएशन स्टेप कैसा होता है? एंडोथर्मिक होता है। क्लोरीन क्या करेगा? हीट को एब्जॉर्ब करेगा, हीट को क्या करेगा? एब्जॉर्ब करेगा, तो ये एंडोथर्मिक स्टेप होता है, ये भी रॉन्ग है। तो आंसर क्या आ गया बेटा आपका इसमें? फर्स्ट आंसर आ गया बेटा। Identify the reaction in which alkane is not formed as a product. उस अभिक्रिया को आपको पता लगाना है जिसमें एक प्रोडक्ट के रूप में, उत्पाद के रूप में एल्केन नहीं बन रहा है। तो फर्स्ट वुर्ट्ज रिएक्शन है, वुर्ट्ज रिएक्शन से आप एल्केन बना सकते हैं, alkyl halide plus sodium dry ether alkane बनेगा। Reduction of halogen derivative alkane बन जाएगा। मैग्नीशियम, ये आंसर, इससे एल्केन नहीं बनेगा, इससे क्या मिलेगा? R M G X, Grignard reagent आपके पास मिलेगा, एल्केन नहीं है। R C W N S soda lime decarboxylation alkane बनाने के काम आ जाए, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो not form पूछा आपसे, आंसर क्या आ गया आपके पास? थर्ड। इलेक्ट्रोलाइसिस है, कॉल्ब इलेक्ट्रोलाइसिस की बात हो रही है, तो बेटा सबसे पहले हम बात करेंगे फ्री रेडिकल की, और इससे आपको प्रोडक्ट मिलेगा ये, और इसमें जब मैं H G S O four diluted H two S O four add करूंगा तो C S three C H two double bond C H O H enol form, और ये टोटोमेराइज हो जाएगा, चला व्यवता, ये आपके पास आ गया बी बेटा। अब देख लो इसमें से B is ethanal, B is ethanal, ठीक है। A is ethylene, A ethylene नहीं है बेटा, एसिटाइलिन है। तो आपके पास आंसर क्या आएगा? फर्स्ट आंसर आ गया, ठीक है।
ई रिएक्शन एलिमिनेशन है, विलोपन अभिक्रिया है। आपसे पूछा है कि ये किस प्रकार की है। आप देखें इनमें से आप इसके लिए कौन सा नाम सूटेबल होगा। आप इसमें क्या कर पा रहे हैं, हाइड्रोजन और हैलोजन को एलिमिनेट कर रहे हैं, हाइड्रोजन और हैलोजन का विलोपन कर रहे हैं। वी हाइड्रोहैलोजनीकरण, डी हाइड्रोहैलोजिनेशन, डी हाइड्रोहैलोजिनेशन आपके पास आंसर आ जाएगा। ठीक है बेटा, मैं उम्मीद कर रहा हूं कि आपको आपके जो डाउट ऑर्गेनिक CHEMISTRY में अगर हो तो वो ये वीडियो देख करके सॉल्व हो जाएंगे। ठीक है, thank you, जय CLC.